चालू वर्ष के दौरान दक्षिण अमेरिका महाद्वीप में सोयाबीन का शानदार उत्पादन होने का अनुमान है। पिछले साल ब्राजील में तो उत्पादन बेहतर हुआ था, मगर अर्जेंटीना में भयंकर सूखा पड़ने से उत्पादन घटकर पिछले कई वर्षों के निचले स्तर पर आ गया था। इस वर्ष अर्जेंटीना में अच्छी बारिश हुई है और सोयाबीन फसल की पैदावार में भारी बढ़ोतरी की उम्मीद है। उल्लेखनीय है कि संसार में सोयाबीन के उत्पादन एवं निर्यात में ब्राजील पहले तथा अर्जेंटीना तीसरे नंबर पर है, जबकि अमेरिका दूसरे स्थान पर रहता है। सोयाबीन का उत्पादन अर्जेंटीना में बढ़कर पाँच सौ बीस से पाँच सौ तीस लाख टन की ऊंचाई पर पहुंच जाने का अनुमान है, जो पिछले साल की तुलना में दोगुने से भी ज्यादा है। इसी तरह ब्राजील में सोयाबीन का उत्पादन एक हज़ार पाँच सौ तीस लाख टन होने की संभावना व्यक्त की गई है। उल्लेखनीय है कि ब्राजील में पहले एक हज़ार छह सौ चालीस लाख टन के उत्पादन का अनुमान लगाया गया था, लेकिन सबसे प्रमुख उत्पादक प्रांत माटो ग्रोसो सहित उत्तरी भाग के कुछ अन्य राज्यों में बारिश कम होने तथा तापमान काफी ऊंचा रहने से फसल को जबरदस्त क्षति हुई, जिससे उत्पादन अनुमान में काफी कटौती कर दी गई। उधर अर्जेंटीना के कई भागों में भी मौसम प्रतिकूल होने लगा है और वर्षा की कमी के साथ तापमान बढ़ गया है, लेकिन फिलहाल वहां उत्पादन अनुमान में विशेष कटौती नहीं हुई है। शीघ्र ही अर्जेंटीना में अच्छी वर्षा होने की भविष्यवाणी की गई है, जिससे सोयाबीन की फसल को राहत मिल सकती है। ब्राजील में सोयाबीन की नई फसल की कटाई तैयारी पहले ही आरंभ हो चुकी है और वहां इसकी आपूर्ति तेजी से बढ़ने लगी है, जबकि अर्जेंटीना में अगले महीने से फसल की कटाई शुरू होने की संभावना है। भारत में सोयाबीन तेल का सर्वाधिक आयात अर्जेंटीना और ब्राजील से होता है, जबकि चीन में सबसे ज्यादा सोयाबीन ब्राजील से मंगाया जाता है। सोयाबीन का बेहतर उत्पादन होने की संभावना से सोयाबीन तेल का भाव नरम पड़ गया है। एक अग्रणी विश्लेषक को दो हज़ार तेईस से चौबीस के मार्केटिंग सीजन में अर्जेंटीना से बावन लाख टन तथा ब्राजील से अठारह दशमलव पाँच शून्य लाख टन सोयाबीन तेल का निर्यात होने का अनुमान लगाया है। Bureau report, Market Times T V.